नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारी खास मुलाकात और इस बार हमारे साथ जुड़े हैं AIMIM के अध्यक्ष Owaisi साहब। सर, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने आपका कीमती समय आप हमें दिया। सबसे पहले आपसे ये जानना चाह रहे हैं, Gujarat का ये चुनावी साल है, बहुत लोग बताया जा रहे हैं कि Owaisi साहब का दौरा इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि वो Gujarat के अंदर बड़ी पार्टी के लिए एक बड़े चेहरे के साथ उतरने के लिए तैयारी कर रहा है। क्या मत है आपका इसके बारे में?
नहीं, हम लोग तो Gujarat में अपना प्रेजेंस दिखा चुके हैं, हमारे वजूद को, हमारे प्रेजेंस को बता चुके हैं। इसलिए कि जब अहमदाबाद में हमारे म्यूनसिपल कॉरपोरेटर्स हैं, मोडासा में हैं, भरूच में हैं, गोधरा में हैं, और उसके बाद हमारा संगठन के ऊपर काफ़ी काम हुआ है। तो हम तैयारी कर रहे हैं विधानसभा के चुनाव के लिए और इसीलिए मैं Gujarat को आया हूँ और आ, आता भी रहूँगा। मेरे साथ मालेगांव से हमारे जो पार्टी लीडर हैं महाराष्ट्र विधानसभा मुफ्ती इस्माइल साहब और हैदराबाद के एमएलए हैं वारिस पठान आए हैं, तो हम लोग सब मिलकर साबिर भाई के साथ, हमारे अध्यक्ष के साथ मेहनत कर रहे हैं।
Congress, आप और BJP बता रही है कि AIMIM कुछ कर नहीं पाएगा, यहाँ पे इतनी बड़ी पार्टीज़ है, वो सिर्फ यहाँ पे वोट तोड़ने के लिए आ रहा है।
तो देखिए, मेरा मानना है कि BJP, आप और Congress में कोई फ़र्क नहीं है, तो इसीलिए वो एक ही ज़बान में एक ही बात कह रहे हैं। हम ये पूछना चाह रहे हैं कि Gujarat में जो मुसलमानों का और दलित का जो सोशो इकोनॉमिक एजुकेशनल स्टेटस है वो इतना ख़राब क्यों है और इसकी क्या वजह है? और खेल ख़राब करने आ रहे, वोट काटने आ रहे, ये तो इल्ज़ाम पुरा, पुराने हो चुके हैं, इसमें कोई असर नहीं है। ये इतने साल से BJP क्यों जीत रही है Gujarat में, इसका ज़िम्मेदार कौन है? इसका ज़िम्मेदार Congress पार्टी है, क्योंकि Congress एक स्ट्रांग विकल्प नहीं बन सकी BJP के ख़िलाफ़। 84 में आखिरी मरतबा एक मुसलमान यहाँ से एमपी बने थे, उसके बाद कोई नहीं बन पाया। उसकी जिम्मेदारी किस पे डालेंगे आप? तो ऐसे बहुत से मुद्दे हैं और इसीलिए हम यहाँ पर हम ये समझते हैं कि हमारे हमारे को एक बहुत बड़ा स्कोप है, बहुत बड़ी जिम्मेदारी हम पर है यहाँ पर, और हम उसको कोशिश करेंगे निभाने की।
आपने बताया कि कोई नुमाइंदा नहीं है जो आपकी कौम की बात या तो आपके लोगों की बात ऊपर तक पहुंचा सके। Congress तो हर बार कहती आई है कि हम माइनॉरिटीज़ को साथ में लेके चलते हैं, हमारे जहाँ से भी कोई धारासभ्य बन के आता है या तो कोई एमपी एमएलए बन के आता है तो वहीं से बन के आता है।
नहीं, Congress का प्रॉब्लम ही ना, Congress पार्टी आ, ये कंपटीशन में है कि नरेंद्र मोदी से बड़ा हिंदुत्व आइडियोलॉजी का लीडर कौन है। वही aap पार्टी का भी वही हाल है। तो इन तीनों में कंपटीशन ये है कि सबसे बड़ा हिंदुत्व का लीडर कौन है। तो इसीलिए आप देखते हैं कि जो हिंदुत्व आइडियोलॉजी को नहीं मानते, जो गांधी और अंबेडकर और भारत की संविधान के कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म को मानते, तो उनके लिए मजलिस एक विकल्प बन रही है। और हमारा मानना यह है कि अगर आप BJP को वोट दें या Congress को वोट दें या आप को वोट दें तो वो एक ही पार्टी को आप वोट देने के बराबर है, इनमें कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है। तो आप देख लीजिए कि जब दिल्ली जहांगीरपुरी में डेमोलिशन हुआ, जो मेरी नज़र में इलीगल अनकॉन्स्टिट्यूशनल था, तो आप पार्टी कुछ नहीं बोलती वहाँ पर। आज आकर आप बड़े बड़े बातें करते हैं, बुलंद बांग दावे करते हैं, तो इसीलिए हम समझते हैं कि Gujarat की जनता को विकल्प चाहिए और हम कोशिश करेंगे कि उस उनकी उम्मीदों पर उतर सकें।
आपने बुलडोज़र की बात की है तो फिर ना उत्तर प्रदेश ना दिल्ली, आप Gujarat में भी वो शुरू हुआ, हिम्मतनगर था, बोटाद था, उसके ऊपर भी बुलडोज़र जो इनलीगल प्रॉपर्टीज़ थी उनके ऊपर चलाया गया।
नहीं नहीं, लीगल प्रॉपर्टीज़ नहीं थी। खंबाट में वहाँ पर जिस जगह पर 16 मुसलमानों के घर तोड़े गए, हम अभी लॉयर से बात किए हैं, वहाँ पर दूसरे समुदायों के भी घर थे, मगर टारगेटेड सिर्फ 16 मुसलमानों के घरों को तोड़ा गया। बग़ैर आप उनको नोटिस का जवाब तो दिए वो लोग, मगर आपने तोड़ दिया उनको बग़ैर कोई लीगल वजह के। तो ये एक वन साइडेड कलेक्टिव पनिशमेंट मुसलमानों को दिया जा रहा है, चाहे वो इन जगह पर हो या मध्य प्रदेश में हो या दिल्ली में हो। अगर सरकारें ख़ुद तय कर लेगी कि को कोर्ट बन जाएंगे, जज बन जाएंगे, तो फिर कोर्ट अदालत की ज़रूरत ही नहीं है हमको। तो ये कलेक्टिव पनिशमेंट दिया जा रहा है मुसलमानों को।
आपने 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 कोर्ट की इस बात की तो आप ज्ञानवापी के मुद्दे से भी असहमत है। आपने बोला है कि बाबरी खो दी है, ज्ञानवापी को नहीं खोएंगे अब, जबकि वो डिसीजन तो कोर्ट की तरफ से आया हुआ है।
देखिए, मेरा सवाल बाबरी मस्जिद ताल्लुक से ये है, अगर 6 दिसंबर को बाबरी मस्जिद को शहीद नहीं किया जाता तो सुप्रीम कोर्ट क्या फैसला लेता? 5 एकड़ तो नहीं देते ना हमको। अगर वो मस्जिद रही थी वहाँ पर तो सुप्रीम कोर्ट तो ये तो नहीं कहता कि 5 एकड़ तुम किसी और जगह पर ले लो। मस्जिद आपने तोड़ दिया, तोड़कर इस अंग्रेजी का लफ्ज़ है फेट अकम्पली, हमारे लिए फेट अकम्पली कर दिया आपने। अगर मस्जिद बरकरार रहती क्या फैसला आता?
लेकिन आप तो फिर उनको चुनौती दे रहे हैं कि आपका जो फैसला है वो गलत है। ज्ञानवापी को लेके भी आप बता रहे हैं कि हमारे साथ
नहीं, देखिए, सो एक बात सुनिए, सुप्रीम कोर्ट के एक साबिका चीफ जस्टिस थे justice J S Verma. Justice J S Verma ने अंग्रेजी में एक बहुत तारीख़ी जुमला कहा। क्या कहा था कि Supreme Court is supreme but not infallible. Supreme Court supreme ज़रूर है मगर इनफैलेबल नहीं है।
हम्म।
तो मेरे को ये इख्तियार है संवैधानिक कि मैं कोर्ट के फैसले से इख्तलाफ करूं इज़्ज़त के साथ। मैं इख्तलाफ किया हूँ और मैंने जिस खदशों का इजहार किया था, एप्रीहेंशन का इजहार किया था जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया बाबरी मस्जिद के सिविल टाइटल सूट का, कि ये आस्था की बुनियाद पर दिया गया और फ्यूचर में ऐसे कई मसले पैदा होंगे। वो देखिए, हम तो सही साबित हुए, आप देख लीजिए।
तो आपको क्या लगता है कि ज्ञानवापी को लेके आप जो बता रहे हो वो सही है? कोर्ट ने जो सर्वे का बात की है,
कोर्ट, देख, कोर्ट का जो सर्वे है वो पार्लियामेंट के 1991 एक्ट के ख़िलाफ़ है। सुप्रीम कोर्ट ने जो बाबरी मस्जिद जजमेंट में 91 के एक्ट को भारत के संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर से जोड़ दिया, उसके ख़िलाफ़ है। 1991 में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक स्टे दिया था इसी डिमांड के ऊपर, वो आज भी स्टे है। आप पार्टीज को बदल कर कोर्ट को चले जाते हैं और लोअर कोर्ट उस पर आपको इजाज़त देता है, तो वो उस स्टे अभी भी है। और चौथी बात यह है कि आप सर्वे क्यों करना चाह रहे बताइए, नीयत क्या है आपकी सर्वे कराने की, आपका बेसिक इंटेंशन क्या है सर्वे कराने का? जब एक मामला तय हो चुका है कि 91 के कानून के तहत 15 अगस्त 1947 को जो मस्जिद है, मंदिर है, गिरजा जो भी है, उसका नेचर और कैरेक्टर चेंज होगा, तो आप क्यों जा रहे हैं भाई? इसका मत आपकी क्या करना चाह रहे हैं आप?
आप क्या इसको 2024 के चुनाव के साथ जुड़ रहे हैं?
नहीं, 2024 देखिए चुनाव आते जाते रहेंगे, चुनाव से मेरे को मतलब नहीं है। देश में जो अमन है, देश में जो अमन को बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है, जो देश में ऑलरेडी नफरत की दीवारें और नफरत का तूफान उबल रहा है मुसलमानों के खिलाफ, आप उसमें और तेज डालने का काम कर रहे हैं।
लेकिन कई लोगों का कहना है कि Owaisi साहब जब तेजाबी भाषण देते तो उससे भी ये
क्या तेजाबी भाषण है? केस बुक करिए ना मुझ पर, बुक करिए अगर मैं कानून का उल्लंघन कर रहा हूँ। मैं तो कहता हूँ कि अगर मैं, मैं संविधान की बात कर रहा हूँ, अगर मैं 91 पार्लियामेंट की एक्ट सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट का हवाला दे रहा हूँ, उसमें तेजाब कहाँ से आ गया? उसमें तो सच्चाई है। अब सच्चाई को जो नहीं मानते, कौन नहीं मानता सच्चाई को? जो खुद तेजाब बन चुका है वो सच्चाई को नहीं मानना चाहता है।
महाराष्ट्र से भी ये बात आई कि लाउड स्पीकर को अगर वो मर्यादा में नहीं रखा गया, बंद नहीं किया गया तो हम
नहीं तो नहीं, लाउड स्पीकर देखिए, ये सब लाउड स्पीकर महाराष्ट्र में जब BJP शिवसेना की सरकार थी जब याद नहीं आई इनको, अब आपको सब चीज़ याद आती है, आपको बुरखा याद आता है। अब तो मुसलमानों का अज़ान, मुसलमानों का लाउड लाउड स्पीकर से तकलीफ, अज़ान से तकलीफ, हलाल गोश्त से तकलीफ, हिजाब से तकलीफ, लैंड जिहाद, लव जिहाद, जॉब जिहाद, हर चीज़ से एक नफ़रत पैदा की जा रही है।
क्या वजह देख रहे हैं आप, ये क्यों आपको टारगेट किया जा रहा है? या तो कोई पर्टिकुलर सरकार की वजह से हो रहा है, पार्टी की वजह से हो रहा है?
नहीं नहीं बिल्कुल बिल, नहीं नहीं बिल्कुल देखिए, आरएसएस की जो आइडियोलॉजी है और ऊपर से BJP की जो सरकार है, और सोने पे सुहागा ये है कि ये इन आ, आ, जो मैं बोल रहा हूँ सोने पे सुहागा, ये सरकास्टिकली कह रहा हूँ, ये Congress और आप समाजवादी पार्टी की डेलिबरेट खामोशी, इस बात को परवान चढ़ा रही है, नफरत को और आगे बढ़ा रही है। आप बताइए कि फिर आप अगर एक भारत के जो बाइज़्ज़त शहरी है मुसलमान, उनके ताल्लुक से इस तरह नफरत पैदा करेंगे तो फिर मुझे तो यह कहना पड़ेगा कि भारत के जो फॉरेन सेक्रेटरी थे श्याम शरण साहब, श्याम शरण साहब ने आर्टिकल में लिखा है कि इस तरह से नफरत से अगर मुसलमानों का एक छोटा सा तबका अगर रेडिकलाइज हो जाएगा तो सिक्योरिटी के लिए परेशानी हो जाएगी। मैं ही नहीं कहा हूँ, उन्होंने लिखा है श्याम शरण साहब ने। अगर मैं लिखता तो मुझ पर बहुत इल्ज़ाम लग जाता, जैसा आप बोले तेज़ाब फैला रहा है। अब श्याम शरण साहब सच्चाई को बयान कर रहे हैं, अब बताइए उस पर क्या बोलेंगे आप? भारत के होम सेक्रेटरी पिल्लई साहब ने खिलाफ बोले कि मत करो ये सब मुसलमानों के खिलाफ, तो आपको तो सोचना चाहिए ना जो सरकार में है।
क्या ये डर का माहौल बनाने की कोशिश हो रही है?
देखिए, डरने वाले कोई नहीं है, और ख़ासतौर से मुसलमान से अल्लाह से डरता है, डरने का माहौल नहीं है। आप देश में ये माहौल पैदा कर रहे हैं, इससे देश कमज़ोर होगा। आपको सियासी फ़ायदा तो हो जाएगा, मगर आप देश के लिए हित में क्या सोच रहे हैं? अच्छा, ये बताइए कि BJP की सरकार है, मैं तो कहूँगा कि मोदी सरकार का नाम होना चाहिए शॉर्टेज सरकार। गेहूं नहीं है, कोयला नहीं है, रोज़गार नहीं है, पेट्रोल डीजल की कीमतें आसमानों को छू रही हैं। हाँ, क्या मिल रहा है देश में बता रहा हूँ आपको, महंगाई मिल रही है और नफरत मिल रही है मुसलमानों की, मगर जो चीज़ की ज़रूरत है इंसान को वो आप नहीं दे रहे हैं।
लोग बता रहे हैं कि विश्व गुरु बन चुके हैं अब तो मोदी साहब और दुनिया के देशों को वो राह दिखा रहे हैं।
देखिए, आप देखिए, विश्वगुरु की मिसाल आपको दे देते हैं। छः दिन पहले मोदी सरकार ने कहा कि हम विश्वगुरु हैं और पूरे विश्व में हम लोग गेहूं भिजाएंगे। छह दिन के बाद आप बोले नहीं नहीं नहीं, नहीं भिजाएंगे हम। यानी ये आपके यानी ये कंसिस्टेंसी आपकी पॉलिसी की है कि छह दिन पहले आप पूरी दुनिया को बोल रहे हम विश्वगुरु हैं, हम गेहूं भिजाएंगे आपको, और छह दिन के बाद बोल रहे नहीं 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 भिजा सकते हम, गेहूं गेहूं का इंपोर्ट रोक देंगे आप। कौन सा विश्वगुरु हैं आप? कहाँ के विश्वगुरु हैं आप? पूरे विश्व में सबसे ज्यादा अगर कोई नौजवान बेरोजगार है तो भारत में है, पूरे विश्व में। अब देखिए आरबीआई की रिपोर्ट आएगी, इन्फ्लेशन कितना होगा देख लीजिए आप। आठ साल से आप सरकार में है ना, आपने आठ साल में ये ये नौबत ला लिया। अच्छा, आपको मालूम आठ साल में क्या था? आठ साल में एक लाख करोड़ का कर्जा हो गया।
देखिए, आपने कर्जे की बात की है तो BJP सरकार बता रही है कि गुजरात सबसे अच्छा राज्य है कि जिसका कर्जा सबसे कम है। खुद स्पोक्स पर्सन जीतू वाघानी जो हमारे यहाँ पे है, उन्होंने बताया है गवर्नमेंट के कि गुजरात इस तरह से अच्छा कर रहा है, तो आपको क्या लगता है कोई और पार्टी को क्यों कोई बदला?
हम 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 उनको बोलते हैं कभी रिवर फ्रंट से आगे चलकर देखो मुस्लिम इलाकों में, खुद जाकर देखें। हम तो कल फिरे, पैदल फिरे, पहले भी गया था मैं, वहाँ जाकर देखिए ना क्या है, क्या हाल है वहाँ पर।
जब आप इतना दावे कर रहे हैं तो चलिए चल के देखिए ना। अल्लाह ने आपको आंखें दी हैं, दिमाग दिया है, आप बासलाहियत हैं तो जाकर देखिए कैसा रहते हैं वहाँ पर लोग, बताइए क्या हो रहा है वहाँ पर।
Gujarat के एक्स डेप्यूटी सीएम ने बताया था कि यूनिफॉर्म सिविल कोड ज़रूरी हो चुका है, क्योंकि जिस तरह से आबादी बढ़ रही है कई कम्युनिटी की या दो कम्युनिटी की, उसको लेके बात की जाएगी। उत्तराखंड में वो चुनाव के बाद मुद्दा भी था,
सुनिए, हम हम उनको पूछना चाह रहे हैं, वो कभी ये फ़र्क को जानते हैं दया भागा और मिताक्षरा स्कूल ऑफ थॉट में क्या होता है? सतपति की वो कल्चर को क्या करेंगे? और फिर क्या आप एग्रीकल्चर लैंड में लड़कियों को ज़मीन देंगे? और पांचवी बात ये बताइए कि हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली एक्ट में टैक्स रिबेट आप मुसलमानों को, क्रिश्चियन को क्यों नहीं देते भैया? ये तो राइट टू इक्वालिटी का वायलेशन है। 2014-15 में 3000 करोड़ का टैक्स रिबेट मिला, मुझे क्यों महरूम कर दिए भैया आप? हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का आपको दे रहे हैं। अच्छा, डायरेक्टिव जो संविधान का पार्ट फोर है उसमें आर्टिकल 37 क्या है कि पूरे देश का जो रिसोर्सेस है वो जो है इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होना। आपको मालूम कि देश की 45 फीसद दौलत 10 फीसद लोगों के पास है और जो निचले सतह के 50 फीसद उनके पास खाली पाँच फीसद देश की दौलत है। ये वायलेशन नहीं है डायरेक्टिव प्रिंसिपल का।
शायद वो समानता के लिए यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात कर रहे हो,
ना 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 नहीं ना, अरे आ, दौलतमंद तो आप पैदा कर रहे हैं, दौलतमंद तो आप पैदा कर रहे हैं।
वो बोल रहे हैं सबका साथ सबका विकास,
पैंतालीस फीसद देश की दौलत दस फीसद लोगों के पास है और जो पचास फीसद उनका पांच फीसद दौलत है। या ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल नहीं कहता है कि देश की दौलत सब में बराबर होनी चाहिए? क्या अनएम्प्लॉयमेंट के ताल्लुक से डायरेक्टिव प्रिंसिपल में नहीं कहा गया? क्या आर्टिकल डायरेक्टिव प्रिंसिपल का आर्टिकल 48 या 47 है जो कहा कि शराब, Gujarat में शराबबंदी है ना, चलिए अभी हम होटल में देखे देखा अगर आप अगर आप पीना चाह रहे बाहर से है तो परमिट देते, चलिए वैसा ही कर दीजिए पूरे देश में, चलिए बंद करिए शराब। आप नहीं बंद करेंगे क्योंकि साढ़े छह बजे आपको टून होना है पीकर, आप बंद करिए शराब, साढ़े आप पूरे देश में लगाई शराब की पाबंदी। डायरेक्टिव प्रिंसिपल कह रहा है, मुसलमान नहीं, डायरेक्टिव प्रिंसिपल कह रहा है, आप उस पर नहीं करेंगे। यूनिफॉर्म सिविल कोड और कॉमन सिविल कोड में फर्क बता दो BJP वालों।
उनका तो चुनावी मुद्दा ही यही है।
अरे भाई हम चैलेंज कर रहे हैं, यूनिफॉर्म में और कॉमन सिविल कोड में फर्क बताओ। गोवा में इनकी सरकार है ना, चलिए गोवा में कर दीजिए, नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं कर पाएंगे? क्योंकि गोवा में कानून यह है, अगर एक हिंदू शादी करता है और उसकी बीवी 25 और 30 साल की हो जाती है, उसको उसको औलाद नहीं होती या बेटा नहीं होता, वो सेकंड मैरिज कर सकता है। और हम पर इल्जाम हम दो दो करते, तीन तीन करते, चार चार करते। चलिए अब सेंसस कर रहे हैं ना 2022 का, मैं प्रधानमंत्री को कह रहा हूं, आरएसएस को कह रहा हूं, उस सेंसस में आप एक क्वेश्चन का इजाफा कर दीजिए, लिख दीजिए कि किसके पास दूसरी तीसरी चौथी बीवी और किसके पास मिस्ट्रेस है।
दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। आखिरी जो सेंसस में सवाल पूछा गया था कि इसके पास दूसरी और तीसरी बीवी है, हिंदू भाई आगे थे, मुसलमान थोड़ा पीछे था उनके। आप नहीं कर रहे हो, सवाल ही नहीं पूछ रहे आप। आप सवाल पूछ लीजिए, हम तो कह रहे हैं सर। अच्छा, और एक चीज, आपने, हमने संविधान में नॉर्थ ईस्ट के लोगों को, नागालैंड, मिजोरम और जितने उनको, उनका कल्चरल प्रोटेक्शन का संविधान में हमने आर्टिकल बनाया, चेंज कर दीजिए, करेंगे आप, आग लग जाएगी वहां पर।
आपको क्या लग रहा है, क्या कारण है कि वो चेंज नहीं कर रहे?
अरे हम तो यही पूछ रहे हैं ना, यूनिफॉर्म सिविल कोड, बाबा साहेब अंबेडकर ने कहा था कि यूनिफॉर्म सिविल कोड वॉलेंट्री होना चाहिए, मैंडेटरी नहीं होना चाहिए। अंबेडकर ने कहा, नहीं कहा अंबेडकर ने, वो भी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कहा था बाबा साहेब अंबेडकर ने। और फिर आसाम में आपको मालूम, आसाम, अ, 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 नॉर्थ ईस्ट में डिवोर्स कैसे होता है? वो एक दूसरे पत्थर फेंक लेते, डिवोर्स हो जाता है। अच्छा, ये बोलते आसाम का मुख्यमंत्री बोलता मुसलमान दो शादी तीन शादी करता, क्या पॉलीगमी नहीं है नॉर्थ ईस्ट में? अच्छा, पॉलीगमी से हटकर पॉलीएंड्री है। पॉली, पॉली सुनिए, पॉलीएंड्री क्या है?
लेकिन लेकिन जितनी भी मुस्लिम औरतें हैं उनका कहना है कि तिपन तलाक से हमें अच्छा लग रहा है क्योंकि जो कायदा है।
एक, एक महि-, एक, नहीं सुनिए, नहीं, नहीं सुनिए, पॉली, नहीं सुनिए, पॉलीएंड्री क्या है? एक महिला एक दो तीन मर्द रख सकती है, शादी कर सकती है। आप ब-, ब-, करिए, सुप्रीम कोर्ट में गए वो लोग कि पॉलीएंड्री को बरकरार रखो। देखिए भारत की खूबसूरती क्या है, पूरे विश्व में भारत के साथ कोई देश नहीं है जिसमें ये कल्चर्स हैं, तहजीब है, लैंग्वेजेस हैं, रिलीजन्स हैं।
आप इतनी तारीफ कर रहे हैं भारत की, तो कुछ लोग क्यों बताए बोल रहे हैं कि आप पाकिस्तान चले जाइए?
ऐसा है उनके अब्बा वहाँ, उन्हें लगता है उनके पूर्वज वहीं से आए थे। हमारी खबर, हमारे पूर्वज तो ख-, या तो खबरस्तान में सो रहे हैं या जिंदा हैं। अब लगता है उनके पूर्वज आए होंगे वहां से। हम इतना नहीं सोचते, उनको ख्वाब में पाकिस्तान नजर आता, दिन में भी पाकिस्तान नजर आता, शाम में, रात में। हम तो 47 में हमारे बुजुर्गों ने कहा कि हमको मतलब ही नहीं है, हमने टू नेशन थियरी को रिजेक्ट कर दिया। इसीलिए तो हम लोग इस मुल्क को अपना वतन माने हैं। आपके पास चॉइस नहीं था पाकिस्तान जाने का, मेरे पास था चॉइस। तो मैं बाई बर्थ भी इंडियन हूं और बाई चॉइस भी इंडियन हूं।
तो एक और भी मुद्दा उठ रहा है कि मदरसा में नेशनल एंथम को कंपलसरी किया जा रहा है, उसको लेके क्यों आप नाराज हैं?
भाई नाराज कहाँ हैं हम? क्या भारत जनगण पढ़ने से हमको इतराज नहीं, हमको फख्र महसूस होता, हमको सीना चौड़ा हो जाता, हमारे हाथ के रोंगटे खड़े हो जाते जब जनगण मन पढ़ते हम।
तो मदरसा में कंपलसरी करना चाहिए, आपकी राय है?
नहीं, हम नहीं, उसको कोई इतराज नहीं कर रहा है।
हम्म।
हम ये पूछ रहे हैं कि वो लोग मदरसों में जनगण मन कंपलसरी कर रहे हैं जो भारत की जंग आजादी में अंग्रेजों से मिले हुए थे।
जो अंग्रेजों के लिए क्विट इंडिया मूवमेंट में लेटर लिखकर दिए थे आरएसएस, हम हिस्सा मत लो, मेरे पास मैं पढ़ा हूं। गोलवालकर से जब पूछा गया कि क्विट इंडिया मूवमेंट में दे, तो बोले नहीं नहीं मत जाओ, अभी थोड़ा रुक जाओ। आप हमको देशभक्ति का सबक सिखाएंगे? जब नहीं सुनिए, नहीं नहीं मुद्दा नहीं है वो।
क्या उनके लिए वो चुनावी मुद्दा है?
देखिए, जब उनके बड़े लोग जब अंग्रेजों के साथ मिले हुए थे तो उनको कलंक है, उस कलंक को धोना चाहते हमारे पे इल्जाम लगाकर। यही मदरसे थे जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद का फतवा दिया। रेशमी रुमाल की तहरीक क्या शाखाओं में बैठने वालों ने शुरू की या मदरसों के उलमाओं ने शुरू की? माल्टा की जेल में शाखा में जाने वाले थे या मदरसों के जिम्मेदार थे? आपके आ, काला पानी में सूली पर चढ़ने वाले शाखा के थे या मदरसे के थे? दिल्ली की जामा मस्जिद से लेकर अब मौजूदा पाकिस्तान लाहौर तक जो रोड पर जो पेड़ थे वहां पर लाशें लटक रही थी, तो शाखा के वालों की थी या मदरसों के उलमाओं की थी? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद शाखा के थे या मदरसे के थे? जौहर बरादरान किसी आरएसएस शाखा के थे या किसी मदरसे के थे? सुभाष चंद्र बोस के साथ जो जान की कुर्बानी दिए वो कौन थे? मुसलमान। मुसलमान मदरसे के भी थे और बड़े बड़े खानदान के मुसलमान थे। आप हमको देशभक्ति मत सिखाइए, हमसे सीखना है तो सीख लीजिए, मगर आप मदरसों में क्यों? आप ये बताना चाह रहे हैं कि देखो इनको देशभक्ति सिखाना है। मदरसे में जो पढ़ते हैं ना वो देशभक्त बनकर निकलते हैं। उनको सिखाया जाता है कि भाई इस सरजमीन से मोहब्बत करो, इस सरजमीन पर हमने यहां पर कुर्बानियां दी। आप उन्हीं को देशभक्ति का सर्टिफिकेट देना चाह रहे हैं, आपको सर्टिफिकेट जरूरत नहीं है। क्या मदरसों में जनगण मन नहीं पढ़ा जाता? पढ़ा जाता है। हम आपसे कह रहे हैं कभी हमारे साथ चलिए, आप किसी मदरसे में चलिए, बगैर बोले चले जाएंगे हम।
तो ये सिर्फ एक दिखावा है, आपको लग रहा है
नहीं नहीं, ये हमारे हिंदू भाइयों को पैगाम देना चाह रहे कि दे, देखो मैं मदरसे जो है उनको हम देशभक्त बना रहे हैं, ये जनगण मन नहीं पढ़ते हैं।
कि हमने ये करवाया?
और बेचारा हिंदू भाई बेचारा भोला बाला होता है, उसको तो भारी बता दो तो तैश में ला लो, उसको वोट लेना है। हम हमारे हिंदू भाई से कहें आप चलिए मदरसों में, आप बगैर बोले जाइए, पूछिए मदरसों में जनगण मन नहीं होता। तिरंगा कब लहराया गया आरएसएस के ऑफिस में? नागपुर में तिरंगा कब लहराया गया? क्या यह बात सच नहीं है कि गोलवालकर ने तिरंगा की कहा कि तीन रंग अशुभ हैं? क्या गोलवालकर ने कहा कि संविधान को इसको नहीं मानेंगे? क्या गोलवालकर ने नहीं कहा था कि जनगण मन एक अंग्रेज बादशाह की तारीफ में लिखा हो गया नगमा है? हमने तो नहीं कहा था ये।
जब 15 अगस्त 1947 को तिरंगा लहराया गया तो पूरे देश में मदरसों में उलमाओं ने तिरंगा जनगण मन पड़ा।
तो मान लेते कि कुछ लोग ऐसे हैं, लेकिन Gujarat की भी जब बात की जाए,
कुछ लोग नहीं, वो कुछ लोग सत्ता में अभी फर्क ये है, वो सत्ता में है।
सारे लोग सत्ता में हैं।
तो उनको जो 47 में उनके बुजुर्गों ने जो कह दिया था ऑर्गेनाइजर मैगजीन में, उनको लगता है कि उसको धोना चाहिए, उसको मिटना चाहिए। मतलब तारीख में एक बार लिखा जाता है ना, भूलता नहीं है कोई।
ठीक है, अब Gujarat की बात कर लेते हैं, क्योंकि BJP अध्यक्ष CR Patil ने बताया कि 182 आउट ऑफ 182 सीट्स खुद BJP जीत रही है, किसी और पार्टी के पास मौका नहीं है।
या तो इलेक्शन मत कराइए ना, लगा दीजिए, आप किम जोंग बन जाइए। आप वन एटी जीत रहे हैं तो चुनाव की क्या जरूरत है फिर? आप तो किम जोंग बने। इराक में सद्दाम हुसैन ने भी ऐसा नहीं कहा होगा, एक दस परसेंट तो छोड़ देते हो लोग, चलो नाइन्टी परसेंट से जीत गए, तो अभी से तो चुनाव ही मत कराइए फिर आप।
उनका कहना है कि 2019 में जो चुनावी परिणाम आए, अभी जो स्थानिक स्वराज की
वो शायद वो Congress आपको सामने रखकर कह रहे हैं, हम तो ऐसा होने नहीं देंगे। मजलिस तो अरे हम हमारे अच्छी सीट पे लड़ेंगे, कितने नंबर रहेगा हमारे अध्यक्ष साबिर भाई साहब वो तय करेंगे, टीम तय करेगी।
कि, कितनी सीट देख रहे हैं आप इसमें? शुक्रिया सर हमारे साथ बातचीत करने के लिए, आपका कीमती समय देखकर।
Thank you, बहुत शुक्रिया।
हमारी खास मुलाकात में फिलहाल इतना ही।